Hello everyone, this is Neeta and welcome to my channel cook with Dil Se. आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू, बैंगन और टमाटर की सब्ज़ी। मिक्स एक टाइप की mix sabji है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या-क्या चाहिए। यहाँ पे करीब दो से तीन बैंगन मैंने काट लिए हैं, दो उबले हुए आलू और दो कटे हुए ऐसे लंबे शेप में टमाटर, थोड़े से कसूरी मेथी, करीब दो चम्मच कसूरी मेथी। तड़के के लिए मैंने यहाँ पे लिया है पंचफोरन और लाल मिर्च और थोड़े से तेल। सबसे पहले एक बाउल में बेसन लेंगे, दो, करीब दो चम्मच बेसन से हो जाएगा। दो चम्मच हमने यहाँ बेसन लिया। अब फिर बैंगन को इसमें हम लोग कोटिंग देंगे ये बेसन के साथ। यहाँ कोटिंग देने का पर्पस ये है कि बैंगन जब बनाएंगे तो फिर वो टूटेगा नहीं, वो मैश नहीं होगा, ये ऐसे ही शेप में रहेगा। आप चाहिए तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट वो थोड़ा अनहेल्दी हो जाता है, इसलिए मैं हमेशा ही प्रेफर करती हूँ थोड़े से तड़के के साथ ही इसको पकाने का, कोटिंग की हुई बैंगन की। ऐसे देखिए, पानी के साथ दो चम्मच मैंने लिया था और कोटिंग किया। अब करीब दो से तीन चम्मच हम लेंगे इसमें, तेल गरम करेंगे कढ़ाई में। फिर तड़के के लिए पंचफोरन डाला, नेक्स्ट लाल मिर्च डाला ऐसे। फिर इसको थोड़ा सा चटक आने तक, जब ये उड़ने लगे, चटकने लगे, तब इसमें हम बैंगन को, कोटिंग की हुई बैंगन को ऐड करेंगे थोड़े। ये देखिए ऐसे पक गया है। अब इसको बैंगन को ऐड करेंगे इसमें। फिर इसको पहले हल्के हाथों से चलाएंगे, ज़्यादा इसको नहीं ये करेंगे, पकने देंगे धीरे धीरे। ये मीडियम आंच पे करें, हाई फ्लेम पे थोड़ा सा ज़्यादा जल जाएगा और पकेगा नहीं अच्छे से, इसलिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। देखो थोड़े से कोटिंग अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसमें आलू उबली हुई जो थी वो ऐड करेंगे। फिर टमाटर ऐड करेंगे, इसको मिक्स करेंगे, ऐसे अच्छे से मिक्स करेंगे, करीब एक से दो मिनट तक ऐसे मिक्स करके पकाएंगे। फिर मैंने इसमें ऐड किया नमक, करीब दो चम्मच मैंने ऐड किया, बट आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐसे यूज कर सकते हैं जितना चाहें। काली मिर्च थोड़ी सी, जीरा पाउडर, लाल हल्दी, सॉरी हल्दी पाउडर एंड लाल मिर्च पाउडर। ये मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सब्जी के साथ और करीब एक मिनट, एक या दो से मिनट तक इसको ढक के पकाएंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा मटर का यूज करूँगी। ये देखिए मसाले अच्छी तरह थोड़े पक चुके हैं, मिक्स भी हो गए हैं सब्जी के साथ। फिर मैं यहाँ पे थोड़े से मटर डालूँगी। मटर ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो ही डालिए, अदरवाइज़ नहीं डालें। मटर को भी मिक्स कर लेंगे ऐसे। देखिए यहाँ पे बैंगन जो कोटिंग की हुई थी वो एकदम शेप में ही है, टूटी नहीं है। अदरवाइज़ बैंगन बहुत जल्दी पकती है और वो मैसी हो जाती है। फिर वन एंड हाफ कप थोड़ा पानी डाला इसमें। देखिए ऐसे थोड़े से हिला के इसको ढक देंगे कुछ मिनट के लिए, करीब एक से दो मिनट के लिए ढकेंगे। उबाल आने तक इसको हम पकाएंगे, पानी में उबालें। ये देखिए बहुत अच्छी तरह अब उबाल आ चुके हैं इसमें, ग्रेवी अच्छी बन चुकी है। ग्रेवी आप अपने थिकनेस के अनुसार पतला गाढ़ा रख सकते हैं, आपको जैसे पसंद है वो रख सकते हैं। अब मैं इसमें कसूरी मेथी दोनों हाथों से उसको क्रश करके कसूरी मेथी को ऐसे डालेंगे। आप यहाँ पे फ्रेश पत्ते वाली मे-, मेथी पत्ते भी ले सकते हैं, आपको अगर पसंद है तो, अगर मार्केट में अवेलेबल है तो आप ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बट मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी का यूज़ किया है। ये हमारा रेडी है आलू बैंगन की बेसन वाली सब्जी। ये देखिए प्लेटिंग कितनी अच्छी दिख रही है सब्जी और टेस्ट में तो अमेजिंग। ज़रूर आप ट्राई करिए बेसन के साथ कोटिंग करके बैंगन को, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। Thank you for watching. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.